नमस्कार संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है magnet brains Hindi medium पर। मैं पंकज तिवारी। जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं आप लोगों के लिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन लेकर के आऊंगा, तो अब उस समय आ गया है। ध्यान रखिएगा, पूरा चैप्टर पढ़ने के बाद, लिखित एवं मौखिक अभ्यास करने के बाद हम इससे बनने वाले कुछ ऐसे प्रश्नों को करेंगे जो परीक्षा में बहुत उपयोगी हैं और परीक्षा में अधिकतर आते रहते हैं, तो ध्यान रखना। तो आप स्क्रीन पर देख भी रहे होंगे, लिखा हुआ है कक्षा नौवीं संस्कृत बिहार बोर्ड वीर कुंवर सिंह द्वादशा पाठा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन एमसीक्यूज। आप लोग जिसे एमसीक्यूज कहते हैं वो हमारे प्रश्न रहेंगे। ठीक, ज्यादा प्रश्नों को हमने नहीं रखा है, बस ये प्रश्न है, आप लोग देखते जाइएगा, बस अच्छे से पढ़ते जाइएगा। पहला प्रश्न आपके देखिए क्या है। पहला प्रश्न दिया हुआ है जिसमें लिखा है कि भारतीय स्वतंत्रता आंदोलनस्य अनुपमः सेनानी कः आसीत्। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के अनुपम सेनानी कौन थे? ठीक, अब यहां पर आप लोग एक चीज देख रहे होंगे कि इसमें लिखा हुआ है स्वतंत्रता आंदोलनस्य। देखिए स्वतंत्रता, स्वतंत्रता आ नहीं दिख रहा है आपको, प्लस आंदोलनस्य, आंदोलनस्य। ठीक है, अब यहां पर दीर्घ संधि का योग हुआ है, यहां पर बड़ा आ और यहां पर बड़ा आ, दोनों मिलकर के यहां क्या बना लेंगे, बड़ा आ बना लेंगे। तो यहां कौन सी संधि हो जाएगी, दीर्घ संधि। कौन सी संधि रहेगी बेटा, यहां दीर्घ संधि रहेगी, ध्यान रखिएगा, दीर्घ संधि आपकी रहेगी। और दीर्घ संधि का सूत्र आपका रहता है अकः सवर्णे दीर्घा, अकः सवर्णे दीर्घ। ठीक है बेटा, अब अकः सवर्णे दीर्घ सूत्र के द्वारा यहां पर उन्होंने आ और आ को मिला करके बड़ा आ बना लिया, तो आपका यहां पर बन जाएगा स्वतंत्रता, स्वतंत्रतांदोलनस्य, स्वतंत्रतांदोलनस्य बन गया। तो यहां आपका ये शब्द बन जाएगा। इसमें षष्ठी विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है टोटल पूरे शब्द में। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के अनुपम, अनुपम सेनानी कहा, अनुपमा में प्रथमा का एक वचन, कहा में भी प्रथमा का एक वचन, आसीत भी आस धातु से बना हुआ है और लंग लकार का रूप है जो बना हुआ है प्रथम पुरुष एक वचन में आसीत। ठीक, तो भारतीय स्वतंत्रता स्वतंत्रता आंदोलन के अनुपम सेनानी कौन थे? वीर कुंवर सिंह, महात्मा गांधी, कालिदास, भैरवानंद। तो पाठ किसका चल रहा है भाई साहब, बताइए जल्दी से। इसका हमारा फर्स्ट नंबर का आंसर होगा वीर कुंवर सिंह। ठीक, स्वतंत्रता आंदोलन के प्रथम और अनुपम सेनानी ऐसे थे हमारे वीर कुंवर सिंह। इसके बाद दूसरा प्रश्न हमारा दिया हुआ है, कुंवर सिंहस्य पिता का आसीत। दिया हुआ है कुंवर सिंहस्य, कुंवर सिंहस्य में षष्ठी विभक्ति का एक वचन लगा है। क्या लगा है बेटा? षष्ठी विभक्ति एक वचन, षष्ठी विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है। और एक वचन जो लगा हुआ है वो कैसे बनेगा हमारा? जैसे रामस्य, जैसे रामस्य वैसे ही बनेगा सिंहस्य, सिंहस्य। और इसमें आपको कुछ नहीं जोड़ना है, कुंवर जोड़ देना है। क्या जोड़ देना है? कुंवर, कुंवर सिंहस्य। ठीक हो गया। अब पिता में जो लगा हुआ है, देखिए पिता में प्रथमा विभक्ति का एक वचन लगा है और कहा में भी प्रथमा का एक वचन, आसीत में भी प्रथमा का एक वचन। ध्यान रखिएगा, कर्ता के अनुसार क्रिया लगती है, तो एक वचन का कर्ता तो एक वचन की क्रिया। कुंवर सिंह के पिता कौ, कौन थे? ठीक, तो साहेब भीम सिंह, साहेब जादा सिंह, राधा राम सिंह, भैरवा सिंह। बतलाएं जल्दी से कौन थे। मैंने आपको पूरी कहानी बतलाई है, आप भी जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिखते जाएं और बताते जाएं कि इसके कौन है। जब तक मैं आपको बता रहा हूं, इसके साहेबजादा सिंह, ठीक है ना। कुंवर सिंह के पिता कौन थे? साहेबजादा सिंह, प्रथमा का एक वचन, प्रथमा का एक वचन। ठीक, साहेबजादा सिंह थे किसके? कुंवर सिंह के पिता। अगला प्रश्न हमारा दिया हुआ है प्रश्न क्रमांक तीसरा। प्रश्न क्रमांक तीसरे को आप देखेंगे बेटा, इसमें क्या लिखा है? कुंवर सिंहस्य, कुंवर सिंहस्य जन्म कस्मिन ग्रामे अभवत। कुंवर सिंह का जन्म किस गांव में अभवत माने हुआ था? किस गांव में हुआ था? कुंवर सिंह का जन्म किस गांव में हुआ था? तो कुंवर सिंह में अभी मैंने जस्ट इसके पहले बताया है कि षष्ठी विभक्ति, षष्ठी विभक्ति एक वचन, जन्म कस्मिन में जो लगा हुआ सप्तमी विभक्ति का एक वचन, सप्तमी, सप्तमी विभक्ति एक वचन लगा हुआ है। ठीक, अब यहां क्यों लगा है? क्योंकि आपने किम के रूप पढ़े होंगे। किसके? किम के। तो इसके रूप चलते हैं कहा, कम, केन, कसमई, कस्मात, कस, कस्मिन, कस्मिन। तो कस्मिन कहां का रूप लगा हुआ है बेटा? सप्तमी विभक्ति का एक वचन। तो यहां पर भी सप्तमी विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है। ग्रामे, ग्रामे में सप्तमी विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है। क्यों? जैसे आप देखेंगे फलम, फलम फलेन, फलाय, फलात, फलस्य, फले, इतना लगा हुआ है। यहीं पर बनाना है ग्रामम, ग्रामम, ग्रामेण, ग्रामाय, ग्रामात, ग्रामस्य, ग्रामे, ग्रामे। सप्तमी विभक्ति का एक वचन ग्रामे में भी लगा। अभवत का रूप लगा हुआ है हमारा लंग लकार। किसका लगा हुआ है? लंग लकार। लंग लकार भूतकाल। क्या लगा है? लंग लकार भूतकाल का रूप चल रहा है, जिसमें आप देखेंगे तो ये बनेगा हमारा कैसे? अभवत। कैसे बनेगा? अभवत, अभवताम, अभवताम, अभवन, अभवन बना हुआ है। एक वचन, द्विवचन, बहुवचन बना हुआ है ना, तो द्विवचन का रूप है अभवताम। ठीक, चलिए आगे देखें। अब इन्होंने अर्थ आपने निकाल लिया होगा, कुंवर सिंह का जन्म किस गांव में हुआ था? तो भोजपुरी, मिथिलाना ग्रामे, जगदीशपुर ग्रामे, शाहाबादे। बतलाएं जल्दी से, किसमें हुआ था? जगदीशपुर ग्रामे। किसमें हुआ था? भोजपुर मंडल, मंडल है और बिहार राज्य के अंतर्गत आता है, लेकिन जगदीशपुर गांव है। भोजपुर मंडल है, जनपद है, ध्यान रखिएगा, लेकिन जगदीशपुर इनका गांव था, तो जगदीशपुर ग्राम में क्या हो जाएगा? कस्मिन की जगह भोजपुर, वो जगदीशपुर ग्रामे। किसका? कुंवर सिंह से जन्मा जगदीशपुर ग्रामे अभवत। ध्यान रखना बेटा, ये आपका प्रश्न क्रमांक तीसरा हो गया। प्रश्न क्रमांक चौथा रहेगा। प्रश्न क्रमांक चौथे में हमारा प्रश्न है, दिया हुआ है, कुंवर सिंह कश्या भक्ता आशीत। कुंवर सिंह कश्या माने किसके, भक्ता माने भक्त, आशीत माने थे। कुंवर सिंह किसके भक्त थे? अब कुंवर सिंहा में प्रथमा विभक्ति जैसे रामः, एक वचन प्रथमा का लगा हुआ है, प्रथमा विभक्ति एक वचन, ठीक वैसे ही बनेगा हमारा कुंवर सिंहा। क्या बनेगा? कुंवर सिंह, कुंवर सिंह प्रथमा विभक्ति एक वचन। ठीक, तो ये प्रथमा विभक्ति का एक वचन है। और कस्या जो रूप लगा हुआ है तो कस्या षष्ठी विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है और स्त्रीवाची रूप लगा हुआ है। ठीक, किम, किम किसका? स्त्रीवाची का, का से लेकर के षष्ठी विभक्ति में बनेगा कस्या। ठीक, आपने देखा ना, का काम कया ऐसे बनता है, का काम कया, ये स्त्रीवाची है। पुल्लिंगवाची क्या बनेगा? कह कम केन ऐसे बनता है। ये षष्ठी विभक्ति में कस्य बनता है पुल्लिंगवाची, ये स्त्रीवाची है, कस्या बनेगा षष्ठी विभक्ति में, तो यहाँ षष्ठी विभक्ति का एक वचन लगा। भक्ता में प्रथमा का एक वचन, आसीत में प्रथमा का एक वचन, लेकिन प्रथम पुरुष एक वचन, अस धातु से लंग लकार। ठीक, तो ध्यान रख लेना किसके थे? शिव के, विष्णु के, गणेश के या देव्या। अब यहां पर देखो जब स्त्रीवाची है तो विष्णु स्त्रीवाची थे क्या? नहीं। गणेश स्त्रीवाची थे? नहीं। शिव स्त्रीवाची थे? नहीं। तो देव्या ही होगा, ये तो कॉमन सेंस हो गया। और कस्या में षष्ठी विभक्ति लगी तो देव्या में भी षष्ठी विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है। देवी के रूप चलेंगे, जैसे जनन्याह जनन्याह, नद्याह नद्या, वैसे देव्याह देव्याह। ठीक, इसका आंसर होगा देव्याह। कुंवर सिंह देवी के भक्त थे। कुंवर के कुंवर सिंह किसके भक्त थे? देवी के भक्त थे। प्रश्न क्रमांक पांचवा हमारा दिया हुआ है। पांचवें नंबर के प्रश्न में क्या है? कस्य कन्यायाः कुंवर सिंहस्य विवाह अभवत। किसकी कन्या के साथ कुंवर सिंह का विवाह हुआ था? ठीक, तो कस्य में षष्ठी विभक्ति लगी हुई है, कह कम केन कस्मै कस्मात् कस्य कस्मिन, तो कस्य में षष्ठी विभक्ति किम के रूप है? सर्वनाम रूप। कन्याया में तृतीया विभक्ति लगी हुई है, जैसे कन्या के रूप चलते हैं, कन्या, कन्याम, कन्यया, तृतीया विभक्ति का एक वचन, ठीक है ना। तो तृतीया विभक्ति कन्या के साथ, ठीक, किसकी कन्या के साथ? कुंवर सिंहस्य षष्ठी विभक्ति का एक वचन, क्या लगा है? षष्ठी विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है। फिर विवाह प्रथमा विभक्ति का एक वचन, आभवत लंग लकार का लोप लगा हुआ है। किसका? लंग लकार। तो यहाँ पास्ट की बात की जा रही है, भूतकाल की बात की जा रही है। किस किसकी कन्या के साथ कन्या वो कुंवर सिंह का विवाह हुआ था? तो कालिदास की कन्या के साथ हुआ था क्या? भैरव सिंह की कन्या के साथ हुआ था क्या? साहेबजादा सिंह की कन्या के साथ हुआ था या फतेह नारायण सिंह की कन्या के साथ? आप खुद आंसर बतलाएंगे। ठीक, साहेबजादा उनके पिता थे, भैरव सिंह का नाम ही नहीं आया पूरे पाठ में, कालिदास का कहीं नाम नहीं आया, तो फिर क्या है? फतेह नारायण सिंह से ही होगा। ठीक, तो ध्यान रखना ये क्या है, किसकी कन्या के साथ में हुआ? फतेह नारायण सिंह की कन्या के साथ में कुंवर सिंह का विवाह हुआ था। अगला प्रश्न हमारा रहेगा प्रश्न क्रमांक छठवां। देखिएगा सिक्स नंबर का प्रश्न है। सिक्स नंबर का प्रश्न क्या कहता है? केसाम, केसाम दमन चक्रेण वीरपुत्राः निगृहीता, किसके, किसके दमन चक्र के द्वारा वीर पुत्रों को निगृहीता, बतलाइए जल्दी। न्याय व्यवस्थायाम, ज्वालाम, आंग्लानाम, आरवेते, ठीक है ना, किसकी बतलाए जल्दी से। केसाम में षष्ठी विभक्ति और न्याय व्यवस्थायाम में सप्तमी विभक्ति लगी हुई है तो ये तो हट जाएगा। ज्वालाम में ज्वाला ज्वालाम द्वितीय विभक्ति लगी हुई है और आरवेते में सप्तमी, तो आंग्ला नाम ही होगा। आंग्ला नाम दमन चक्रेण वीरपुत्रा निगृहीता, अंग्रेजों के दमन चक्र के द्वारा वीर पुत्रों को क्या कर दिया गया था, निगृहीत कर लिया गया था, बंदी बना लिया गया था। किसके दमन चक्र के द्वारा? आंग्ला नाम। ठीक, अब यहां पर क्यों आंग्ला नाम आया है, पहली बात तो ये देखें केसाम, केसाम जो रूप लगा हुआ है ये लगा हुआ है षष्ठी विभक्ति का बहुवचन, के कान, के कान कई, केभ्या, केभ्या, केसाम, केसु। अब यहां से देख लीजिए कहां का रूप लगा हुआ है, प्रथमा बहुवचन, द्वितीय बहुवचन, तृतीय बहुवचन, चतुर्थी बहुवचन, पंचमी बहुवचन, षष्ठी बहुवचन, सप्तमी बहुवचन। षष्ठी बहुवचन का रूप लगा हुआ है केसाम। दमन चक्रेण में तृतीय विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है, दमन चक्रेण में तृतीय विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है और वीरपुत्रा में प्रथमा विभक्ति का बहुवचनांत पद लगा हुआ है, जैसे पुत्रः पुत्रौ पुत्राः, रामः रामौ रामाः, तो प्रथमा का बहुवचन निगृहीता में भी प्रथमा का बहुवचन लगा हुआ है और षष्ठी बहुवचन किसमें लगा है, आंग्ला नाम में, इसीलिए यहां पर हमारा आंग्ला नाम ही होगा। ठीक, ध्यान रखोगे बेटा, प्रश्न को सॉल्व करना ही ऐसा ही करना पड़ता है। जो प्रश्न हमारा जहां प्रश्नवाचक शब्द है वहीं पर हमें उसके शब्द उसी रूप में, उसी धातु के रूप में हमें शब्द को क्या करना पड़ता है, दूसरे शब्द को लाना पड़ता है। अगला दिया हुआ है भोजपुर मंडलम कुत्र विद्यते, भोजपुर मंडल कहां पर स्थित है, विद्यमान है। भोजपुर मंडलम, भोजपुर मंडल जनपद है, भोजपुर जनपद अंतर्गत, तो भोजपुर मंडलम कुत्र माने कहाँ, विद्यते माने स्थित है, कहाँ पर है, तो बिहार प्रांत में है, उत्तर प्रदेश में है, कि झारखंड में है, कि बने में है, वनों में है निवास, कि झारखंड में है, कि उत्तर प्रदेश में, कि बिहार प्रांत में। बिहार प्रांते किसमें है, बिहार प्रांते। आंसर क्या होगा आपका, बिहार प्रांते। कुत्र मैंने आपको बताया था जहां कुत्र लगा होता है वहां 99% सप्तमी विभक्ति ही लगती है, तो बिहार प्रांते में भी सप्तमी विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है। ठीक है बेटा, ध्यान रखोगे इस बात का, बिहार प्रांते।
सप्तमी विभक्ति। जैसे हम लोग करते हैं कि रामे वैसे बिहार प्रांते। ठीक, चलिए सातवें क्वेश्चन के बाद हमारा अगला प्रश्न रहेगा आठवें नंबर का। आठवें नंबर का प्रश्न क्या कहता है, ध्यान से देखिएगा आप लोग। देखें इसमें दिया हुआ है कति। कति का मतलब होता है कितने, कति का मतलब कितने, सैनिकई ही माने सैनिकों से, या सह माने साथ, अर्थात कितने सैनिकों के साथ, पूरा अर्थ निकलेगा कितने सैनिकों के साथ कुंवर सिंहस्य अनवरः अनवरम पराजितम। ठीक है ना। अब कुंवर सिंहस्य डरवनम, ठीक है ना, डरवन नाम के अंग्रेज को जब उन्होंने मारा था तो कितने सैनिकों के साथ था वो अंग्रेज, वही पूछा जा रहा है। कितने सैनिकों के साथ कुंवर सिंह ने अनवर नाम के परा, उसको पराजित किया था जो हमारा अंग्रेज अधिकारी था। तो 550 थे क्या बेटा, बतला है। 1000 सैनिक थे क्या, 100 सैनिक थे क्या, कि 500 सैनिक थे। अगर पाठ को अगर आपने धोखे से भी सुन लिया होगा तो आपसे ये प्रश्न बन जाएगा। इतना सरल प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। धोखे में भी आपने अपने पूरी कहानी को एक बार पढ़ लिया होगा तो इसके अलावा 500 कहीं आया ही नहीं है। तो 500 सैनिकों के साथ डरवन नाम के सेना वो अंग्रेज अधिकारी को क्या किया था, वीर कुंवर सिंह ने अपने सैनिकों के द्वारा उसको क्या है पराजित करके भगा दिया था। ठीक, इसमें तृतीया विभक्ति लगी हुई है सैनिकई ही, तृतीया विभक्ति का बहुवचनांत पद लगा हुआ है। क्यों लगा है? क्योंकि पीछे सह लगा है और सह के योग में तृतीया विभक्ति होती है। सह साकम समम सार्धम तृतीया, ठीक है, ये सूत्र होता है। फिर लिखा कुंवर सिंहस्य, कुंवर सिंहस्य पराजितवान में यहाँ परा उपसर्ग है, जी धातु है और हमारा यहाँ पर सानच प्रत्यय लगा हुआ है, वो तवत प्रत्यय लगा हुआ है, कितवत, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमारा वत को वान हो जाएगा। 500 हमारे यहाँ क्या है, 500 को संस्कृत में अगर बात करें तो इसको हम करेंगे पंचशतई, ठीक है ना। क्या आएगा इसका, पंचशतई। वैसे तो पंचशत होता है लेकिन यहाँ तृतीया लगी हुई है तो कति सैनिकई पंचशतई सैनिकई सह कुंवर सिंह डरबना पराजिता, ठीक, पंचशतई आ जाएगा, तृतीया विभक्ति लग जाएगी, तो पंचशत मतलब 500। अगला प्रश्न दिया हुआ है हमारा कुंवर सिंह, कुंवर सिंह कम खड्गेन खंडितवान। कुंवर सिंह प्रथमा का एक वचन, कुंवर सिंह में क्या लगा हुआ है, प्रथमा विभक्ति, प्रथमा विभक्ति, प्रथमा विभक्ति का एक वचन, कुंवर सिंह, जैसे रामा वैसे ही कुंवर सिंह, ठीक। कुंवर सिंह कम, तो कह कम, कौन सी विभक्ति हो जाएगी, द्वितीय विभक्ति। क्या होगी बेटा, द्वितीय विभक्ति, ध्यान रख लेना। कह कम द्वितीय विभक्ति आ जाएगी। खड्गेन में तृतीय विभक्ति, खड्गेन में कौन सी विभक्ति आएगी, तृतीय विभक्ति।
तृतीया विभक्ति आएगी इसमें, ठीक। कुंवर सिंह ने किसके द्वारा, ठीक है ना, वो कुंवर सिंह ने किसको तलवार के द्वारा खंडित बाण माने काट दिया था, ठीक है ना, काटा था। किसको काटा था? खंडित बाण में खंड हमारा शब्द रहेगा और यहाँ पर भी क्या है, तबत प्रत्यय रहेगा, बत को बाण हो जाएगा। खड्गन में तृतीया विभक्ति, इसीलिए इसका तलवार के द्वारा किसको काटा था? हस्तम माने हाथ को, दंतम माने दांत को, पादम माने पैर को, कर्णम माने कान को। किसको काट दिया था भाई साहब, बतला है। बहुत सरल प्रश्न है, ठीक है। तो आप लोग भी कमेंट सेक्शन में जरूर लिखते जाएं। ऐसे सरल प्रश्नों को हम लोग कर रहे हैं, अच्छे प्रश्न हैं और ये परीक्षा में आते हैं और हम लोगों को नंबर दे करके जाते हैं। इससे अच्छा और इससे बढ़िया प्रश्न क्या हो सकता है। कुंवर सिंह ने अपने दक्षिण हाथ को काटा था, दाहिने हाथ को। ये देखिए यहां पर अगर कभी ऐसा आ जाए दक्षिण, दक्षिण का मतलब दिशा नहीं मान लेना, दक्षिण का मतलब दाहिना हाथ और, और वाम भाग, वाम का मतलब होता है बाएं भुजा, ठीक। तो याद रख लेना दक्षिण और वाम, इस प्रकार से नाम आता है हाथों के लिए। तो यहां पर हस्तम की जगह दक्षिण हस्तम या आ जाए वाम हस्तम, तो दक्षिण मतलब दाहिना हाथ, ठीक है बेटा। आगे देखें अगला प्रश्न, इसका थोड़ा आंसर देख लीजिए आप। हाथ को काट दिया था और गंगा जी को क्या कर दिया था, समर्पित कर दिया था कि हे मां गंगा आप मेरे इस हाथ को ले जाइए। फिर इसके बाद भी उन्होंने क्या है, ले ग्रैंड नामक अंग्रेज सेनापति को हराया था, ध्यान रख लेना, तभी तो विजय दिवस के रूप में मनाया जाता तेईस अप्रैल को। इसके बाद प्रश्न क्रमांक हमारा दसवां रहेगा। दसवें प्रश्न में उन्होंने क्या दिया हुआ है, भारते, भारते आंग्ल विद्रोहस्य, भारते आंग्ल विद्रोह विद्रोहस्य ज्वाला प्रखर रूपेण कदा प्रज्वलिता आसीत। अर्थात भारत में अंग्रेजों के विद्रोह की ज्वाला प्रखर रूप से कदा माने कब प्रज्वलित हुई थी, कब हुई थी, ठीक। भारतीय में सप्तमी विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है, आंग्ल विद्रोहस्य में षष्ठी विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है, ज्वाला में प्रथमा का एक वचन लगा हुआ है, प्रखर रूपेण में तृतीया विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है, कदा माने कब, और प्रज्वलिता में प्रथमा का एक वचन, आसीत में प्रथमा विभक्ति का हमारा वो सॉरी प्रथम पुरुष एक वचन का रूप लगा हुआ है अस धातु से लंग लकार। तो प्रखर रूप से देखिए अठारह सौ सत्तावन की तो क्रांति हुई थी 1845 में, अठारह सौ सैंतालीस में या उन्नीस सौ सैंतालीस में। उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा देश आजाद हो गया था। अठारह सौ सैंतालीस में तो क्या अठारह सौ अट्ठावन में हमारे वो ए, समाप्त हो गए थे वीर कुंवर सिंह। 1845 की बात करते हैं तो 1845 ईस्वी में क्या हुआ, अंग्रेजों का विद्रोह प्रखर रूप में क्या हो गया था, बहुत ज्यादा धधकने लगी थी और अंग्रेज विद्रोह पर उतर आए थे और हम लोग भी विद्रोह पे थे कि आओ तो तुम देखते हैं कैसे हो तुम अंग्रेज हो।
भारत पर कब्जा करने वाले। तो दोनों तरफ से घमासान हो रहा था, धड़म धम धम, ठीक है ना, बमबारी की हो रही थी, गोला बंदूकों की, लेकिन अपने पास तो क्या तलवार, बर्छी, कटार आदि, खड़ग आदि थे, और बंदूक तो थे नहीं अपने यहाँ। अंग्रेज ही लेकर के आए ना ये भुसुंडी गोली का, ठीक, उन्होंने अभी पाठ में पढ़ा होगा आपने, भुसुंडी मतलब कहते हैं बंदूक को, ध्यान रख लेना, ठीक। अगला प्रश्न हमारा दिया हुआ है, ग्यारह नंबर का प्रश्न है, ध्यान से देखिएगा। ग्यारह नंबर के प्रश्न में क्या दिया है, भारतस्य प्रथमः, क्या दिया है बेटा, भारतस्य प्रथमः स्वतंत्रता संग्रामः कदा अभवत। भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ? ठीक है, तो भारतस्य में देखें जरा कौन सी विभक्ति लगी है, षष्ठी विभक्ति का एक वचन, षष्ठी विभक्ति का एक वचन, प्रथमा में प्रथमा का एक वचन, प्रथमा में प्रथमा का एक वचन, स्वतंत्रता में प्रथमा का एक वचन, ठीक, संग्रामा में भी प्रथमा का एक वचन, कदा माने कब, कदा का मतलब कब, और अभवत में रूप लगा हुआ है हमारा लंग लकार, क्या लगा है, लंग लकार भूतकाल, लंग लकार भूतकाल का रूप लगा हुआ है, और ये प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है, प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है अभवत, ऐसे बनता है, अभवत, अभवताम, अभवन, ऐसे रूप चलता है। ठीक है बेटा, तो समझ में आ गया होगा भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ था, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, जिसे हम भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम भी कहते हैं। तो अठारह सौ सत्तावन कहीं लिखा हुआ है, पंच सप्त पंचाशत अष्ट अष्ट शतम अधिकम एक सहस्त्राणि, ठीक है ना, एक हजार से आठ सौ सत्तावन अधिक। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को हम लोग प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के रूप में भी जानते हैं, ध्यान रखिएगा। तो यहां से ये प्रश्न आपका हो गया सॉलिड, एक नंबर आप लोगों को देकर के जाएगा परीक्षा में, इस बात का ध्यान रख लेना, ठीक, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखना। अगला प्रश्न दिया हुआ है द्वादश नंबर का, बारह नंबर का प्रश्न आया है, जिसमें लिखा है विजय दिवसा कदा घोषिता, ठीक है ना, विजय दिवस कब घोषित हुआ, कब घोषित किया गया था? विजय दिवसा में प्रथमा का एक वचन, कदा मतलब कब, और घोषिता में भी प्रथमा का एक वचन। तो विजय दिवस कब मनाया गया था? तेईस अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को, पच्चीस अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को, पच्चीस अप्रैल अठारह सौ उन्नीस सौ अट्ठावन को, सत्ताईस अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को। बतलाइए जल्दी, विजय दिवस कब मनाया गया था? देखिए आपको थोड़ी सी कहानी बता दूंगा तो आप शायद समझ सकते हैं, कमेंट सेक्शन में आंसर आ सकता है। ठीक, अब आपको ध्यान रखना है कि बाईस अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को जब अपने सैनिकों के साथ गंगा पारम गत्वा, कौन? वीर कुंवर सिंह, तभी अंग्रेजों ले ग्रैंड अधिकारी के द्वारा क्या हुई, गोली मारी गई, तो उनके हाथ में क्या, भुजा में गोली लग गई। उसी समय उन्होंने हाथ को काटा और क्या कर दिया, गंगा जी को अर्पित कर दिया। इसके बाद तेईस अप्रैल के दिन ले ग्रैंड नामक सेनापति को इन्होंने अपने सैनिकों के साथ पराजित किया और जब वहां पर विजय प्राप्त कर ली तो उसी दिन को, उसी दिन एक दिन बाद उन्होंने क्या कर दिया, उसको विजय दिवस के रूप में घोषित कर दिया। तो 22 के बाद कौन सी तारीख आती है, बतला जल्दी से, 23। तो कौन सी हो जाएगी, 23 अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को इन्होंने विजय दिवस के रूप में घोषित कर दिया। 26 अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को हमारे वीर कुंवर सिंह हम लोगों के बीच में फिर नहीं रहे, अर्थात भारत देश में नहीं रहे। हम लोग तो नहीं थे, लेकिन भी भारत देश से में नहीं रहे, और वह भारत माता ऐसे इस प्रकार के वीर से क्या है, हमारी क्या हो गई, खाली हो गई, और वह वीर दिवंगत हो गए हैं, पंचतत्वों में विलीन हो गए। अगला प्रश्न हमारा दिया हुआ है प्रश्न क्रमांक त्रयोदश, तेरह नंबर का प्रश्न है, ध्यान से देखिएगा। तेरह नंबर का प्रश्न है, कुंवर सिंहा कदा दिवंगता। प्रश्न आ गया, अभी मैंने आपको बताया, अब मैं नहीं बताने वाला आंसर, जल्दी से बतलाइए आप कमेंट सेक्शन में लिख करके बताएं कि इसका आंसर क्या होगा। जस्ट अभी दो मिनट नहीं, एक मिनट नहीं हुआ, एक हम कहते हैं बीस सेकंड ही हुआ होगा कि मैंने आपको बताया है कि कब वह पंचतत्व में विलीन हो गए। कमेंट सेक्शन में जल्दी से लिख करके बताएं, जल्दी से क्या होगा इसका, बोले जल्दी जल्दी बोले। कुंवर सिंगा कदा दिवंगता, कुंवर सिंगा कदा दिवंगता, अर्थात तेईस तारीख के बाद तीन दिन बाद 26 अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन कुंवर सिंह का वह दिन हमारा काली रात की तरह छा गया और हमारे बीच क्या नहीं रहे, वीर कुंवर सिंह नहीं रहे। देखिए अठारह सौ अट्ठावन कहीं दिख रहा है, अठारह सौ अट्ठावन, छब्बीस अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को वीर कुंवर सिंह, जो बिहार राज्य के बहुत ही पराक्रमी वीर, शौर्यवीर ऐसे योद्धा जो भोजपुर मंडल अंतर्गत एक जगदीशपुर गांव था वहां से जन्मे हुए थे, जिनके पिता का नाम था साहेबजादा सिंह, जिनके पिता का नाम क्या था, साहेबजादा सिंह, और जिनका विवाह किसके साथ हुआ, फतेह नारायण सिंह की कन्या के साथ विवाह हुआ। ऐसे कुंवर वीर सिंह हमारे अंठावन अठारह सौ अट्ठावन को क्या हो गए, दिवंगत हो गए। प्रश्न क्रमांक तेरह, ध्यान रखने, आंसर क्या है, अठारह सौ अट्ठावन। अगला प्रश्न हमारा देखिए चौदह नंबर का प्रश्न, चौदह नंबर का प्रश्न कहता है निगृहीतुम इति पदानाम कर्तृ प्रत्ययम च चिनुत, अर्थात जो यहां पर प्रकृति और प्रत्यय है, निगृहीतुम शब्द में से इन्हें दोनों को अलग करना है, प्रकृति और प्रत्यय को। तो इसमें कुछ नहीं करना है, नि उपसर्ग है, गृह धातु है, तुमुन प्रत्यय, निग्रह तुमुन, निगृह तुमुन, निग्रह तुमुन, ठीक। तो कौन सा प्रत्यय होगा इसमें से, आपको क्या लग रहा है कमेंट सेक्शन में बताइए। अभी जस्ट मैंने ये मान के चलिए कि इसकी पूर्ववत वाली क्लासों में मैंने आपको लिखित और मौखिक अभ्यास में ये सारी चीजें करवाई हैं, तो आप जल्दी से बतलाएं इसमें क्या होगा। निगृह तुमुन, गृह धातु, ग्रह धातु रहेगी ग्रहण करने के में, तुमुन प्रत्यय रहेगा, नि उपसर्ग रहेगा, उ और ना का यहां से क्या हो जाएगा, लोप हो जाएगा और गृही तुम बन जाएगा, इट का आगम होकर के। ठीक है बेटा, तो इसमें प्रकृति क्या होगी आपकी, गृह, ग्रह आपकी प्रकृति होगी, तुमुन आपका प्रत्यय होगा, नि आपका उपसर्ग कहलाएगा। ठीक, इस प्रकार के प्रश्न भी आपकी परीक्षा में आते हैं, ध्यान रख लीजिएगा, इसीलिए इसमें दिए गए।
अगला प्रश्न आप देख रहे हैं स्क्रीन पर। अगला प्रश्न क्या कह रहा है आपकी स्क्रीन पर कि विजय दिवसः कस्मिन मासे भवति। विजय दिवसः कस्मिन मासे भवति। विजय दिवस घोषित कब किया गया था? वह कस्मिन माने किस महीने में, भवति माने होता है, भवति लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन, भवति भवता भवंती, ठीक है ना। तो भवति भवता भवंती भू धातु से बना हुआ, मासे में सप्तमी का एक वचन, कस्मिन में कह कम केन कस्मई कस्मात कस्य कस्मिन सप्तमी विभक्ति का सर्वनाम रूप, और विजय दिवसा में प्रथमा विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है। ठीक है बेटा, ध्यान रखिएगा क्या लगा है, सप्तमी विभक्ति एक वचन। तो अप्रैल महीने को तेईस तारीख को विजय दिवस घोषित किया गया था। क्या किया गया था? विजय दिवस घोषित किया गया था अप्रैल महीने की तेईस तारीख को, ठीक है ना। ये हमारे पंद्रह क्वेश्चन थे, हम लोगों ने बहुत अच्छे से कर लिए हैं, बिल्कुल भी चिंता नहीं करना है। ऐसे प्रश्न हम लाते रहेंगे और आपकी परीक्षा बिल्कुल सार्थक कर देंगे, आपके गारंटी के साथ नंबर अच्छे आएंगे, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। ध्यान रखें, आप किसी भी माध्यम से हो, चाहे आपका सीबीएसई हिंदी मीडियम हो, चाहे आप CBSE English medium, UP board से, बिहार बोर्ड से, एमपी बोर्ड से, कहीं से भी आप संबंधित हो, यहां पर हर स्टेट्स के लिए यहां पर अवेलेबल है आपके शिक्षक जो आप लोगों को पढ़ाते हैं, ठीक है ना। क्योंकि भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म जो आप लोगों को देता है निःशुल्क शिक्षा, आपसे कोई रुपया पैसा नहीं लेता है। तो आप लोगों को बढ़िया बिंदास तरीके से पढ़ते रहना है। परीक्षा के लिए नोट्स जरूर यहां से ले लीजिएगा, क्योंकि बहुत ही बिंदास तरीके से और चुनिंदा क्वेश्चन बैंकों के आधार पर यहां पर बनाए जाते हैं जो नोट्स, और संपूर्ण कोर्स के साथ। तो आप लोग जल्दी से यहां से नोट्स भी प्राप्त कर सकते हैं और देर नहीं करना है। नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक पर जाएं, ई नोट्स और ई बुक्स के माध्यम से यहां से नोट्स ले सकते हैं। ध्यान रखें, अभी तक चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करते रहिएगा। अगले वीडियो के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।